हेलो अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं sobia zainab। आप देख रहे हैं मेरा channel sobia zainab food secrets। आज मैं आपके लिए लाई हूं बहुत ज़बरदस्त रेसिपी। ये रेसिपी आप बनाएंगे तो आप समोसों को भी भूल जाएंगे। ये बहुत मज़े की बनेगी। ये हम इसको चाय के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। हम ज़्यादा टाइम नहीं लगाते और अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये अब मैंने ले लिया एक बॉल। हमने ऐड अब हमने इसमें ऐड करना है मैदे को। ये मैं इसमें दो बड़े चम्मच भर के मैदे के ऐड कर रही हूँ। आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। हमें एक सख्त डो चाहिए। हमने इसके लिए एक सख्त डो बनानी है। ये अब इसमें मैं साथ ही ऐड करूँगी हाफ़ टेबल स्पून नमक। नमक भी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आप कम खाते हैं तो आप थोड़ा सा बिल्कुल ऐड कर सकते हैं। और साथ में ही हम इसमें ऐड करेंगे ज़ीरा। ये भी मैं हाफ़ टेबल स्पून ज़ीरे की ऐड कर रही हूँ। इसको भी हमने इसमें ऐड कर लिया। अब हमने इसमें साथ में शामिल करना है पानी। हमने इसमें थोड़ा थोड़ा पानी करके ऐड करना है ताकि हमारी डो जो है वो नरम ना बने, हमें हार्ड डो चाहिए। तो इसलिए हम इसको अच्छे से डो को अच्छे से बना लेंगे। इसमें हमें अब इसमें हम साथ में ही एक चम्मच ऑयल की या फिर आपके पास घी है वो भी हम इसमें शामिल कर देंगे, क्योंकि ना इससे ऑयल डालने से या घी डालने से हमारी जो डो है वो ज़रा क्रिस्पी बनेगी। तो इसलिए हमने इसको डाल डाला है, घी को ऐड किया है। अगर आप ऑयल भी डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं। ये देख सकते हैं मेरी डो तैयार हो चुकी है। अब इसको हमने दस मिनट के लिए छोड़ देना है। अब ये मैंने ले लिया एक बॉल में चार से पाँच आलू ले लिए, ये बॉयल कर लिए थे। अब इसमें हमने नमक ऐड करना है। इसमें हमने का धनिया, मिर्ची, लाल मिर्ची पाउडर, काली नमक का पाउडर, चाट मसाला और साथ में हमने इसमें ज़ीरा ऐड करना है और थोड़ा सा हमने इसमें चाइनीज़ नमक भी ऐड करना है, क्योंकि चाइनीज़ नमक से बहुत अच्छा टेस्ट आता है, बाज़ार से इजीली अवेलेबल होता है। ये मेरे पास सब्ज़ धनिया है कटिंग किया हुआ, ये भी मैं इसमें ऐड कर दूँगी। और इसको हमने अच्छे से अब मैश करने कर लेना है। इसमें कोई भी गुठली वगैरह नहीं रहनी चाहिए, बिल्कुल अच्छे से ये देख सकते हैं आप। अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। ये हमारी जो डो थी इसको मैंने तकरीबन दस के मिनट के लिए छोड़ दिया था। ये डो थोड़ी सी मेरी नरम बनी है, लेकिन आप कोशिश कीजिएगा कि आपकी हार्ड बने। अब इसमें हमने अच्छे से मैदे को ग्रीस कर लेना है। मैदा हमने कुछ मैदा इसमें ऐड करना है। हम आ, हम क्योंकि मैदे की डो बना रहे हैं तो इसलिए हम मैदा ही यूज़ करेंगे। अब इसको हमने पहले मैंने हाथों की मदद से इतना बेल बना लंबा कर लिया। अब इसमें हमने बेलन की मदद से इसको इसके ऊपर चलाते रहना है ताकि हमारी डो बिल्कुल भरी हमने इसको कटना है, पतला करना है, बारीक ज़्यादा मोटा नहीं रखना। और ये देख सकते हैं इसके किनारे जो थे उसको मैंने कटिंग नहीं किया, बल्कि हाथों की मदद से बिल्कुल प्लेन कर लिए। अब जो हमारा आलूओं का बना हुआ मिक्सचर है वो इसके ऊपर अप्लाई करेंगे आहिस्ता आहिस्ता से, बिल्कुल पतला पतला सा हमें लगाना है।
ताकि ना मोटा मोटा ना रहे। हमें इसी तरह अपनी सारी पट्टी के ऊपर ना अप्लाई कर लेना है। अब हम छुरी की मदद से इसके अंदर हमने बड़े बड़े बॉक्स टाइप कट लगा लेने हैं। ये देख सकते हैं इस तरह से हमने पहले लंबे लंबे अच्छे से कटिंग कर लेने हैं, क्योंकि ना हमें ये जो हम बना रहे हैं अपने समोसे तो ये चौकोर में हमें चाहिए, ट्राई एंगल शेप में चाहिए। ये देख सकते हैं इस तरह से हमने इसको लेवल में कटिंग कर लेना है। ये बहुत मज़े की रेसिपी बनेगी। ये हम इसको शाम के स्नैक्स के साथ इंजॉय कर सकते हैं। बच्चों को बहुत पसंद आने वाली है। बड़ों को तो अच्छी लगेगी लगेगी, बच्चों बड़ों के साथ छोटों को भी बहुत पसंद आएगी। अब हमने इसको फोल्ड करना है। आहिस्ता आहिस्ता से हमने इसको उठा के और दूसरी साइड पे कॉर्नर बनाना है। जैसे हम कॉर्न बनाते हैं ना समोसे की, वैसे हमने इसको कॉर्न करना है। अगर आप हाथों पे थोड़ा सा खुश्क मैदा या फिर खुश्क पानी पानी भी इसमें लगा सकते हैं, कोई मसला नहीं। इसको हमने थोड़ा सा हाथ, फिर हमने पहले इसको नीचे रख के सेट करना है, फिर हमने हाथ पे उठा के इसको सेट करना है। इसी तरह से हमने अपने सारे जो बाकी हैं उसको बना लेना है। ये हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसीजर की तरफ। ये मैंने एक बाउल में टू से थ्री टेबल स्पून नमक मैदा ऐड कर लिया। थोड़ा सा इसमें नमक ऐड कर रही हूँ। सूखा धनिया जो मेरे पास था वो मैंने ऐड कर दिया, सब्ज़ धनिया को। अब साथ में हमने इसमें थोड़ी सी लाल चचरी मिर्च जिसे चिली फ्लेक्स कहते हैं वो भी ऐड कर दिया और साथ में हमने इसको पानी डालते जाना और इसमें हमने पतला सा एक लिक्विड बना लेना है। इसको हमने ना पतला करना है, ज़्यादा भी पतला ना करिएगा, थोड़ा सा थोड़ा सा इसको रहने दीजिएगा कि उसको हार्ड। अब इसमें हमने जो अपने समोसे बनाए हुए थे वो इसको डाल के इसमें हमने फ्राई कर लेना है। ये बहुत मज़े के बनेंगे हम चाय के स्नैक्स के साथ और ये बहुत जल्दी और बहुत इजीली बन के तैयार हो जाएंगे। इसके लिए हमें ज़्यादा वक्त नहीं करना पड़ता। और जैसे अब हम दूसरे समोसे बनाते हैं उसमें हमें बहुत टाइम लगता है। इससे इस ये वाली रेसिपी आप ट्राई करें तो इसमें आपको ज़्यादा इससे उससे कम टाइम लगेगा आपका और बहुत जल्द ये बन के रेडी हो जाएंगे। ये देख सकते हैं ये हमारे हल्के हल्के ब्राउन होना स्टार्ट हो चुके हैं। हमें इसको हल्की आंच पे बनाना है ताकि हमारे ये देख सकते हैं कि ताकि हमारे अच्छे से ये ब्राउन हो जाएंगे। ये देख सकते हैं हमारे ब्राउन हो चुके हैं। अब इसको हमने निकाल लेना है और बाकी भी हमने इसी तरह से फ्राई कर लिए थे। ये देख सकते हैं हमारे फ्राई हो चुके हैं, कितनी प्यारा कलर आया है, बहुत मज़े के लग रहे हैं। बच्चों को बहुत पसंद आने वाले हैं। ये वाकई बहुत टेस्टी हैं। आप ट्राई ट्राई ज़रूर करें। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि मेरी आने वाली नई से नई वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। ओके।